नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है नईआशाएंहिंदीपाठमाला Class7 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 12, सौंदर्य की नदी नर्मदा। यात्रावृत्तांत है ये और अमृतलाल बेगड़ जी द्वारा लिखा गया ये पाठ है जिसमें उन्होंने अपने यात्रावृत्तांत के बारे में बताया है। इस वीडियो में easy explanation, mind map, solve book exercise का कुछ हिस्सा आपको मिलेगा क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है, तो वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, कुछ ना समझ में आए तो कमेंट कर दीजिएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, चैप्टर आधा पढ़ेंगे लेकिन आराम से स्लो स्लो पढ़ेंगे ताकि आपको सब कुछ समझ में आसानी से आ जाए। माइंड मैप के जरिए समझाने जा रही हूँ आपको चैप्टर। 11 चैप्टर अपलोड हो चुके हैं मेरे चैनल पर, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया है। ओके, ये है आपके सामने माइंड मैप। माइंड मैप में सबसे पहले हम देखेंगे चैप्टर का नाम क्या है, सौंदर्य की नदी नर्मदा। माइंड मैप, आदि शंकराचार्य की पावन स्मृति। ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिनके जरिए पाठ को समझाने की कोशिश की गई है। आप सबको नर्मदा नदी के बारे में पता ही होगा, जिसे रेवा नदी के नाम से भी जानते हैं। और अमृतलाल, जिन्होंने ये पाठ लिखा है, अमृतलाल बेगड़ जी, इन्हें नर्मदा पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने 4000 किलोमीटर की पद यात्रा नर्मदा नदी की परिक्रमा जो पूरी की थी, उसके लिए इन्होंने अपनी पुस्तक सौंदर्य की नदी नर्मदा में पूरा वर्णन किया है। नर्मदा परिक्रमा के बारे में, रस्तों के बारे में, सौंदर्य और संस्कृति के बारे में खुलकर अपने विचार व्यक्त किए हैं। इस पाठ में उन्होंने क्या बताया है, पाठ परिचय के साथ स्टार्ट करेंगे। फिलहाल आदि शंकराचार्य की पावन स्मृति, यहाँ से मैं स्टार्ट कर रही हूँ आपको समझाना। ओके, तो पाठ के पहले हिस्से में आपको पता चलेगा कि लेखक घूमने निकले हैं और सुबह विष्णुपरी घाट पर बैठे हुए हैं और दूर केरल से शंकराचार्य जी यहाँ पर विष्णुपरी घाट पर गुरु गोविंद पाद के आश्रम में रहकर विद्या का अभ्यास किया करते थे। इसके बाद नर्मदा और कावेरी नदियों का संगम, यानी कि लेखक ने बताया है कि नर्मदा नदी और कावेरी नदी, ये दोनों नदियां यहाँ आकर मिलती हैं। वो क्या है, क्योंकि नर्मदा नदी जो है वो संकरी है, इसकी दूसरी धारा ओंकारा, ओंकारेश्वर मंदिर के पीछे है। कावेरी नर्मदा से मिली, लेकिन थोड़ी ही देर में दोनों में अनबन हो गई, नर्मदा से अलग हो गई। तो ओंकारेश्वर के इस ओर है नर्मदा, दूसरी ओर है कावेरी, यानी कि यहाँ पे ओंकारेश्वर का टापू खत्म होता है, वहीं पर दोनों मिल जाती हैं।
मोटका का खेड़ी घाट। शाम को लेखक मोटका के खेड़ी घाट पहुंचते हैं। ये एक जगह का नाम है। यहाँ पे नर्मदा पर सड़क का पुल है, पास में रेलवे का पुल भी है। जब आप पाठ पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। फिर यहाँ पर मध्य आकाश में चांद था। लेखक ने कहा कि सूरज के हिसाब से अभी सवेरा है, लेकिन चांद के हिसाब से अभी दोपहर है। ये करतब देखते देखते रात को गोमुख बावड़ी में जाके रुके, सुबह चल दिए। थोड़ी देर में कांकरिया पहुंचे। नदी तट पर आपको एक, जब हम पाठ पढ़ाएंगे तो पता चलेगा, एक छोटी सी धर्मशाला थी। दोपहर को लेखक रावेर पहुंचे थे। यहाँ नदी तट पे पेशवा का स्मारक है। पेड़ के नीचे उन्होंने खाना बनाया। शाम को बकावा पहुंचे। नदी किनारे एक चबूतरा था। रात्रि में विश्राम इसी चबूतरे पे उन्होंने किया। उसके बाद आगे बढ़ते हुए जलपरियां दिखाई दी, जिसे पनिहारी ने पाठ में आप शब्द पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। आगे मर्दाना गांव था। ये गांव कुछ बड़ा था, एक आध दुकान भी थी। दो करेक्टर हैं, अनिल और श्यामलाल सौदा लेने लगे हैं। लेखक दूर खड़े थे, वहां एक वृद्ध भी बैठे हुए थे। ये स्टोरी में आपको पता चलेगा। ओके, नर्मदा के बालुई तट पर एक छोटा सा गांव है। नदी किनारे पेड़ों के पास एक छोटी धर्मशाला भी थी। यहाँ दुबले पतले बाबा रहते थे। उसके बाद मंदिर में अगला जो पड़ाव था, अगला पड़ाव दुबले पतले बाबा रहते थे जिनका बच्चों से ऐसा स्वभाव था। अगला पड़ाव था मरकटी तीर्थ। इसको पार करते हुए उस जब आगे बढ़े लेखक तो दोपहर तक नावड़ा टोड़ी पहुंच गए थे। सामने तट पर था महेश्वर रानी अहिल्याबाई का नगर, जो कि नर्मदा की परम भक्त थी। इसके बाद लेखक ने बताया है कि बहुत सारी धाराओं में नर्मदा जो है फैल गई है, बट गई है। इसके अलावा लेखक ने यहाँ पर नावा नावड़ा टोड़ी की विशेषता आपको बता दी बता दी गई है। मरकटी तीर्थ की भी बता दी गई है। सहस्त्रधारा की विशेषताएं पाठ में पढ़ेंगे। साटक एक छोटा सा झरना है बेटा, लेकिन इसे पार करने में एक नाटक हो गया था, वो नाटक हम इस पाठ में पढ़ेंगे। ठीक है, बस ये सारी जगह के नाम आपको याद करने हैं और हर जगह की खूबी आपको पता होनी चाहिए। तो पाठ को शुरू करती हूँ। सौंदर्य की नदी नर्मदा। मानव जीवन में जल का विशेष महत्व होता है। यही महत्व स्वार्थ को परमार्थ से जोड़ता है, यानी कि दूसरों के लिए अच्छे कर्म करने के लिए जोड़ता है, स्वार्थ से हटकर। प्रकृति और मानव का गहरा संबंध है। नर्मदा तटवासी यानी कि नर्मदा के तट पर रहने वाले लोग इस नदी के करुणा में और वात्सल्य स्वरूप को बहुत अच्छे तरह से जानते हैं और बड़ी श्रद्धा से पैदल चलते हुए इसकी परिक्रमा भी करते हैं। अमृतलाल बेगड़ ने अपनी पुस्तक सौंदर्य की नदी नर्मदा में नर्मदा परिक्रमा पथ के सौंदर्य और संस्कृति पर अनूठे ढंग से प्रकाश डाला है। प्रस्तुत पाठ में बेगड़ जी की ओंकारेश्वर से खलघाट तक की यात्रा का वर्णन है। तो आइए पाठ स्टार्ट करते हैं।
सुबह विष्णुपरी घाट पर बैठा था। विष्णुपरी घाट जो एमपी के निकट है, ओके, मध्य प्रदेश। सुबह की गुनगुनी धूप लेखक को बड़ी अच्छी लग रही थी। सामने मंदिर था, कौन सा? ओंकारेश्वर का पहाड़ी तीर्थ स्थान। ओंकारेश्वर एक ज्योतिर्लिंग है। संकरी नर्मदा के दोनों ओर खड़ी चट्टानी कगारे, यानी कि नदी के ऊंचे ऊंचे किनारे थे। नदी बहती हुई भी रुकी सी जान पड़ती है और रुके रुके किनारे हैं तो ऐसा लगता है कि नदी रुक सी गई है। सुदूर केरल से आकर बालक शंकराचार्य, बालक शंकर की बात की जो की गई है, यहाँ गुरु गोविंद पाद के आश्रम में रहकर विद्याभ्यास किया करते थे। वे हमारे देश के सर्वश्रेष्ठ परिव्राजक हैं। परिव्राजक सदा घूमने वाले सन्यासी। भारत की भावनात्मक एकता के लिए उन्होंने जो किया, यानी कि शंकराचार्य जी ने, वो अनोखा है। ऐसे आद्य शंकराचार्य जी की पावन स्मृति इस ओंकारेश्वर से जुड़ी हुई है। तो आपसे कोई पूछे ओंकारेश्वर से किसकी स्मृति जुड़ी हुई है, तो आप बताएंगे आदि शंकराचार्य की। कैसे जुड़ी हुई है? क्योंकि यहाँ पर आकर उन्होंने गुरु गोविंद पाद के आश्रम में रहकर विद्या का अभ्यास किया था। ओके स्टूडेंट्स, दूसरा पैराग्राफ। नर्मदा तट के छोटे से छोटे तृण और छोटे से छोटे कण, यानी कि छोटे से छोटी घास और छोटे से छोटे कण, ना जाने कितने सन्यासियों को, ऋषि मुनियों को, परिव्राजक होते सन्यासी, ऋषि मुनियों, साधु संतों की पद धूलि से पावन हुए होंगे। यानी कि उनके चरणों की धूल से ये सारे स्थान क्या हो गए होंगे, नर्मदा के किनारे पवित्र। यहाँ के वनों में अनगिनत ऋषियों के आश्रम रहे होंगे। यहाँ उन्होंने धर्म पर विचार किया होगा, यानी कि धर्म से रिलेटेड बातें इसी जमीन पर सोची होंगी उन्होंने, जीवन मूल्यों की खोज की होगी, संस्कृति का उजाला फैलाया होगा, यानी कि हमारी संस्कृति से रिलेटेड बातें यहीं से उपजी थी, यहीं से पैदा हुई थी। हमारी संस्कृति वन की संस्कृति रही है, जंगल की, आरण्यक। लेकिन अब क्वेश्चन मार्क, हमने उन पावन वनों को काट डाला है और पशु पक्षियों को खदेड़ दिया है या मार डाला है। धरती के साथ ये कैसा विश्वासघात है, यानी कि हमने अच्छा नहीं किया नेचर के साथ। एक आदमी स्नान के लिए आया था। अब लेखक अपना क्या बता रहे हैं, जो भी यात्रावृत्तांत में उन्होंने महसूस किया कि एक आदमी स्नान के लिए आया था। मैंने कहा, यानी कि लेखक ने कहा, नर्मदा कितनी संकरी है, कितनी टाइट है, नैरो है। नर्मदा की यह एक धारा है, दूसरी ओंकारेश्वर के पीछे है। कहते हैं कावेरी नर्मदा से मिली, लेकिन थोड़ी ही देर में दोनों में अनबन हो गई। ये अनबन वैसी अनबन नहीं है जो फ्रेंड्स में होती है, ओके।
और कावेरी नर्मदा से अलग हो गई। ओंकारेश्वर के इस ओर है नर्मदा और उस ओर है कावेरी, दोनों फिर मिलती है या नहीं, ये क्वेश्चन मार्क है। तो यहाँ पर ओंकारेश्वर का टापू खत्म होता है, वहीं दोनों फिर मिल जाती हैं, यानी कि पहले आगमन होता है, फिर बहिरागमन होता है, यानी कि बाहर चली जाती है, और फिर से पुनरागमन, फिर से आना। तो बढ़िया कल्पना है ना ये। यहाँ बैठा लेखक, देखिए आप नीचे बैठे हुए हैं ना फोटो में, यहाँ बैठा सामने के घाट को देख रहा हूँ। यहाँ से मोटक्का वहां तक सड़क जाती है, लेकिन हम सड़क से नहीं जाएंगे, नदी के किनारे किनारे जाएंगे। तो लेखक पूरा नेचर को महसूस करते हुए घूमना चाह रहे हैं, ठीक है। दोपहर को निकले, लेकिन थोड़ी ही देर में समझ में आ गया कि दोपहर को चलकर गलती की। क्यों? क्योंकि अब जो सूरज होता है सुबह दोपहर के टाइम पर सामने रहता है, अब चट्टानें जो हैं वो तंदूर की तरह गर्म हो जाती हैं। श्यामलाल जो उनके साथ होंगे, लेखक के साथ, नंगे पाँव हैं, लेकिन वह तो शायद दहकते अंगारों पर भी चल सकता है, यानी कि उसमें इतनी ज़्यादा सहन शक्ति है। कभी चट्टानों से जूझते, कभी झाड़ी से उलझते, तो कभी सामने तट की पर्वतमाला से आते हवा के झोंकों का आनंद उठाते आगे बढ़ रहे थे। कभी रुक जाते, कभी माथे का पसीना पोंछते, कभी आगे बढ़ते। शाम को मोटक्का के खेड़ी घाट पहुंचे, एक जगह का नाम है। तो अब लेखक कहाँ पहुंच गए हैं? ओंकारेश्वर से स्टार्ट हुए थे, पहुंच गए हैं मोटक्का के खेड़ी घाट पर। यहाँ पर नर्मदा पे सड़क का पुल है, पास में रेल का पुल भी है। रात लेखक ने यहीं पर बिताई थी अपने फ्रेंड्स के साथ। ओके। <clears throat> सुबह उठते ही उनके दूसरे फ्रेंड अनिल ने कहा, जरा ऊपर देखिए, मध्य आकाश में चांद था, यानी कि मिडल में चांद था। मैंने कहा सूरज के हिसाब से तो अभी सवेरा है, लेकिन चांद के हिसाब से अभी दोपहर है। अनिल के लिए ये भले ही विस्मय की बात हो, पर मैं तो चांद के एक से एक करतब देख चुका हूँ। कभी पूर्ण कुंभ तो कभी बारीक रेखा। अब कुंभ क्या होता है? मिट्टी के घड़े के जैसा दिखता है, यानी कि पूरा दिखता है। कभी बारीक रेखा के जैसा दिखता है, बहुत पतला सा, ठीक है। और कभी उसका बांकपन, कभी सीधा तो कभी उल्टा, कभी घटता तो कभी बढ़ता। तो ये सारी उन्होंने चांद के करतब दिखाए हैं। कभी निकलते ही डूबने की तैयारी, तो कभी आधी रात को गायब और भरी दोपहर को हाजिर। क्या कहना इस मनमोजी का। तो लेखक विष्णुपरी से मोटक्का जाते समय की बात कर रहे हैं। लेखक सड़क से जाने की बजाय नदी के मार्ग से गए हैं और यही गलती उन्होंने की है, बस, ठीक है। उसके बाद आगे पढ़ते हैं। <clears throat> चांद जब ये सब कर सकता है तो एक करतब उसे और दिखाना था। क्या दिखाना था? सूर्योदय और सूर्यास्त के कारण पूर्व और पश्चिम दिशाओं की छटा देखते ही बनती है। उपेक्षित रह जाते हैं उत्तर और दक्षिण। अब सूर्योदय सूर्योदय कहाँ से होता है? पूर्व में। अस्त कहाँ होता है? पश्चिम में। तो इग्नोर कौन से एरिया हो जाते हैं? उत्तर और दक्षिण। क्या ही अच्छा होता अगर चांद उत्तर में निकलता और दक्षिण में डूबता। चंद्र का ऐसा अपूर्व उदय देखकर सूर्य भी निरुत्तर रह जाता, यानी कि सूर्य के पास भी कोई उत्तर नहीं होता इस बात का। यहाँ से रास्ता आसान है, झाड़ी खत्म है। रात गोमुख बावड़ी में रहे, सुबह चल दिए। थोड़ी देर में कांकरिया पहुंचे। नदी तट पर एक खंडर सी धर्मशाला थी। अब एक खंडर सी धर्मशाला के बारे में लेखक ने बताया। ओके, क्या बता रहे हैं लेखक यहाँ पर? ऊपर छप्पर नहीं था, खिड़की में दरवाजे भी नहीं थे, पल्ले नहीं थे, मतलब दरवाजे नहीं थे। खिड़की के इस फ्रेम में से पनिहारी ने ऐसी दिख रही थी मानो मैं रंगीन टीवी देख रहा हूँ। पनिहारी ने कौन होती? जो पानी भरने वाली स्त्रियां आती हैं ना किनारे पर, तट पर, तो लेखक को ऐसे लग रहा है जैसे वो टीवी देख रहे हैं। ओके, क्योंकि रात लेखक आ रहे गोमुख बावड़ी में रहे, सुबह चल दिए, कांकड़िया पहुंचे थोड़ी देर में। नदी तट पर एक धर्मशाला थी। अब आगे पढ़ते हैं, लेखक को चांद के करतब भी लेखक ने देख लिए। फिर नदी किनारे पहुंचे, एक चबूतरा था, रात्रि विश्राम इसी चबूतरे पे था। यहाँ से एक संकरी पथरीली सड़क नर्मदा के मध्य तक चली गई थी और लेखक को जनपथ से आती, आम रास्ते से आती पनिहारी ने जलपरी के जैसी लग रही थी। लेकिन ये कोई जलपरियां थोड़ी थी, ये सब महिलाएं कैसी थी? मेहनत करती हुई गांव की नारियां थी, श्रम बालाएं थी और इनकी स्थिति कैसी थी। दोपहर को रावेर पहुंचे, नदी तट पे पेशवा का स्मारक, वहीं एक पेड़ के नीचे खाना बनाया लेखक ने। जब तक झाड़ी में थे ईंधन की कोई कमी नहीं थी, लेकिन अब लकड़ी मिलना मुश्किल हो गया, थोड़ी बहुत मिली, बाकी मैं दूर किनारे से ढूंढ लाया। शाम को लेखक कहाँ पहुंचे? बकावा। ओके, वहां नदी किनारे क्या था? एक चबूतरा। रात्रि विश्राम इसी चबूतरे पे था। यहाँ से संकरी पथरीली सड़क नर्मदा के मध्य तक चली गई। स्वच्छ पानी भरने के लिए सबसे अच्छी जगह थी, इसलिए यह पनिहारिनों की भीड़ लगी रहती थी। जल की सतह से जरा से उठे हुए इस जनपद से आती पनिहारी ने जल परी सी लग रही थी, लेकिन ये कोई जलपरियां नहीं थी, ये थी श्रम बालाएं, कठोर श्रम करती ग्राम्य नारियां। लेकिन ये श्रम ऐसा था जो खेल बन गया। हंसी किलकली, ठिठोली करती, मजाक करती स्वस्थ नारियों को अनुभव ही नहीं हो रहा था कि उनके सिर पर भारी बोझ रखा हुआ है। वे नंगे पैर हैं, नीचे उबड़ खाबड़ पत्थर हैं। वे ऐसे जा रही थी जैसे शहर की लड़कियां पिकनिक को जाती, क्योंकि उनका तो रोज का काम हो गया है ना, वो रोज ऐसे काम करती हैं, रोज पनघट पे पानी भरने आती हैं। तो अब लेखक को उन्हें देखकर अचंभा हो रहा है कि ऐसे चल रही हैं, उबड़ खाबड़ ज़मीन है, पत्थर है, लेकिन नॉर्मल चल रही हैं जैसे शहर की लड़कियां पिकनिक जाती हैं। लेकिन उन्हें महसूस नहीं हो रहा क्योंकि उनका तो रोज का काम है ये। श्रम का ये कैसा उत्सव है।
नित्य उत्सव, इसका मतलब क्या हो गया? मेहनत को यहाँ एक उत्सव के रूप में लिया गया है और हंस हंस कर जो श्रम कर रही हैं उसको लेखक ने श्रम का उत्सव कहा है, क्योंकि जो महिलाएं थी नंगे पैर थी, उबड़ खाबड़ पत्थर थे नीचे, इसे नित्य उत्सव कहा गया। क्यों? क्योंकि ये उनके प्रतिदिन का कार्य था। सवेरे इस छोटे से गांव से विदा लेते समय इस पावन दृश्य को मैंने मुड़ मुड़ कर देखा। बच्चों, पाठ के अगले हिस्से में मैं शुरू करूंगी आगे पड़ा मर्दाना। ओके, अभी पाठ हम यहीं पर खत्म करते हैं और इसी के आधार पे मैंने कुछ क्वेश्चन आंसर आपको दे दिए हैं जितना पाठ पढ़ाया है। ये देखिए आपके सामने, ओंकारेश्वर से किसकी स्मृति जुड़ी है और कैसे? तो आप बताएंगे आदि शंकराचार्य की पावन स्मृति जुड़ी है। कैसे का जवाब मैंने पाठ के शुरू में ही दे दिया था, क्योंकि यहाँ पर शंकराचार्य गुरु गोविंद पाद के आश्रम में रहकर विद्या का अभ्यास करते थे। ठीक है, नर्मदा और कावेरी नदियां कहाँ मिलती हैं, इसका उत्तर भी मैंने बता दिया। यहाँ ओंकारेश्वर का टापू खत्म होता है, वहीं पे दोनों नदियां मिल जाती हैं। विष्णुपरी से मोरटक्का जाते समय लेखक ने क्या गलती की? उन्होंने सड़क का रास्ता ना अपनाया बल्कि नदी के रास्ता अपना कर गए। नावड़ा टोड़ी की विशेषता क्या है? महेश्वर रानी अहिल्याबाई का नगर है। अहिल्याबाई अत्यंत कुशल प्रशासक थी और नदी नर्मदा की परम भक्त थी। बच्चों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा। वीडियो लंबा ना हो जाए, बच्चे बोर ना हो जाएं, इसलिए मैंने पार्ट को आधे हिस्से में पढ़ा है। ओके, वीडियो को लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। जल्दी मिलते हैं आपको अगले चैप्टर के साथ। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके अगले चैप्टर भी जल्दी ही अपलोड होकर आपको मिल जाएंगे। ठीक है, इस पूरे एक्सप्लेनेशन के और Part 1 में आपको एक्सप्लेनेशन मिल गई है। Part 2 में जितने भी क्वेश्चन आंसर बचे हैं, वर्कशीट बची है और एक्सप्लेनेशन बची है, वो अगले हिस्से में पढ़ेंगे। पार्ट 12 से पार्ट 15, पार्ट 12 के Part 2 से लेकर 15 पार्ट तक आपको जल्दी ही मिलेगा दिसंबर तक। तब तक सब्सक्राइब का बटन ऑन कर लीजिए, बेल आइकन हिट कर लीजिए, ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सीधी आपके पास पहुंचे, आपके फ्रेंड के पास ना पहुंचे। Okay, good bye.